एक्सपीरियंस होगा तो एंट्री करने के लिए थोड़ा सा आपका रास्ता इजी होगा। इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, चाहे वो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो या अदर टाइप का इंस्ट्रूमेंट्स हो, इंस्पेक्शन इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, उसका टेम्परेचर चेक करते हैं कि सही वैल्यू आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मतलब बेसिक सैलरी का मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपका बेसिक ही 35 या 40 स्टार्टिंग में मिल जाता है तो अगर over. Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Instrument Technician कौन लोग बनते हैं, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कौन सा कोर्स किया जाना चाहिए, कितना सैलरी होती है गल्फ कंट्रीज़ में, और गल्फ कंट्रीज़ में आने के लिए रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए, यानी कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए और एज लिमिट कितनी होनी चाहिए गल्फ में आने के लिए, और जो टेक्नीशियन होते हैं इनका जो क्या-क्या काम होता है, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट है इसमें का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और थोड़ा बहुत ये भी जानेंगे कि सुपरवाइज़र कैसे आप बनते हैं, सुपरवाइज़र के लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, और जो लोग इंजीनियर होते हैं तो उन्होंने तो इंजीनियरिंग किया हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं कि Instrument Technician कौन लोग बन सकते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं कि Instrument Technician बनने के लिए कम से कम आपके पास सॉरी आपके पास मैट्रिक यानी कि टेंथ होना चाहिए, ठीक है। टेंथ करके अगर आप किसी इंस्टीट्यूट से अगर आप आईटीआई कर लेते हैं, लगभग एक साल का होता है, और बेहतर होगा कि आप आईटीआई का जो इंस्टीट्यूट है उससे कांटेक्ट करके पूछेंगे, वो लोग बेहतर बताएंगे कितना ड्यूरेशन का होता है। तो इंस्ट्रूमेंटेशन में आप जा कर के अगर ये आईटीआई कर लेते हैं तो आप एक Instrument Technician बन जाते हैं। उसके बाद आपकी, आपका जो काम है, आप जॉब ढूंढिए, जॉब कीजिए। और अगर आप डिप्लोमा कर लेते हैं, टेंथ के बाद अगर आप डिप्लोमा कर लेते हैं तो ये बेहतर और ज़्यादा आपके लिए है। क्यों? बाद में जा कर के अगर आपको सुपरवाइज़र बनना पड़ेगा तो ये तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। लेकिन रही बात की अगर आपका आ, मतलब आपका जो बैकग्राउंड है, फैमिली आपको फाइनेंशियली उतना सपोर्ट नहीं कर पाती है, तो टेंथ के बाद तीन साल का डिप्लोमा जो होता है इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी में, तो तीन साल का डिप्लोमा करने के लिए कहीं भी आप पढ़ने के लिए जाते हैं तो तीन साल यानी आप वहाँ पे रहेंगे, वहाँ पे रहने का, खाने का पर मंथ जो खर्चा है वो आपके घर वाले दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे ये तो आपको पता होगा। तो बहुत सारे लोग का अगर ये नहीं हो पाता है तो वो लोग सिंपल टेंथ कर लिए और आईटीआई कर लेते हैं और वो भी टेक्नीशियन में जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। कर सकते हैं तो डिप्लोमा इज़ बेटर ऑप्शन, ठीक है। और रही बात की जो आईटीआई कर लेते हैं, तो आईटीआई करने के बाद गल्फ में आने के लिए आपके पास कम से कम चार साल या पाँच साल का एक्सपीरियंस होगा तो एंट्री करने के लिए थोड़ा सा आपका रास्ता इजी होगा। और वैसे भी मतलब यहाँ पे अब आने के लिए जो एक्सपीरियंस चार पाँच साल तो होना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पे जैसे गल्फ कंट्रीज़ में आने का जो एज लिमिट होता है लगभग 21 या 22 साल होता है। तो आप चेक कर सकते हैं गल्फ कंट्रीज़ में इंटरनेट पे भी ओमान में आने के लिए एज लिमिट क्या है, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे अगर आप लिखेंगे Age limit for Oman employment visa, तो उस पर लिख के आ जाता है कि 21 साल चाहिए या 22 साल चाहिए, कुवैत जाने के लिए कितना एज होना चाहिए, सऊदी जाने के लिए कितना एज चाहिए। तो उसके हिसाब से 21 या 22 साल का जब हो जाते हैं तो आप गल्फ के लिए ट्राई कर सकते हैं। तो लगभग जब तक आपका एक्सपीरियंस भी तीन चार साल का हो ही जाता है, चार साल या पाँच साल का जब हो जाएगा तो आप ट्राई करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और अब अब जो इसमें काम क्या होता है तो हम लोग ये बात करते हैं, एक टेक्नीशियन जो होते हैं इंस्ट्रूमेंट्स वाले, तो आपका जो काम यही होता है कि जो भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं किसी भी प्लांट में, तो जनरली गल्फ कंट्रीज़ में क्या है, ऑयल एंड गैस का एक बहुत अच्छा स्कोप है। तो यहाँ पे ऑयल एंड गैस में किसी भी प्लांट में, चाहे रिफाइनरी का प्लांट है या अदर कोई भी प्लांट है, तो उसमें अलग अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, जैसे pressure indicator, temperature indicator, flow meter वगैरह वगैरह ये सब होते हैं, ठीक है। तो उन सब का मतलब उन सबको चेक करना, मेंटेनेंस जैसे जब होता है तो मेंटेनेंस के लिए आप चेक करके उसको रिपेयर करते हैं, इंस्टॉल करते हैं। यानी कि जब नया प्लांट बनता है तो उसमें सब पूरा नया नया इंस्ट्रूमेंट्स उसमें फिक्स करना होता है। तो नए नए जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसको आप इंस्टॉल करते हैं। जब पुराने हो जाते हैं तो उस प्लांट का जब मेंटेनेंस होता है तो जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनका भी मेंटेनेंस किया जाता है। तो जो भी ख़राब आइटम हो गया, जो रिपेयरेबल है रिपेयर होता है, जो रिप्लेस करना होता है वो रिप्लेस किया जाता है। और इसके बाद कैलिब्रेशन करना, यानी जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, चाहे वो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो या अदर टाइप का इंस्ट्रूमेंट्स हो, इंस्पेक्शन इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, इन सब का, या जो भी कुछ छोटे मोटे जो मशीन्स होते हैं उनका भी कैलिब्रेशन करना, ये भी एक Instrument Technician का ही काम होता है। कि हम लोग का जैसे एक वेल्डिंग मशीन यूज़ होता है, Instrument Technician उसका भी कैलिब्रेशन करते हैं। क्यों? इसमें जो कितना करंट आ रहा है, जो मशीन में डिजिटली दिखाता है कि 100 एम्पियर अगर करंट आ रहा है, तो आप वहाँ पे आएंगे इंस्ट्रूमेंट जो टेक्नीशियन होते हैं उसका कैलिब्रेशन करने के लिए, तो आप क्लैम्प मीटर से चेक करते हैं कि कितना उसका एम्पियर करंट आ रहा है। तो अगर 100 एम्पियर मशीन में का, का जो डिजिट है उसमें दिखा रहा है, जो मशीन का जो स्क्रीन होता है ना उस पर दिखा रहा है 100 एम्पियर, आपका उसमें दिखा रहा है 102 एम्पियर, तो आप उसको देखते हैं कि कुछ टॉलरेंस भी होता है ना कि मशीन में जितना दिखा रहा है हमारा क्लैंप मीटर में अगर उससे दो एम्पियर चार एम्पियर तक प्लस माइनस पाँच रहता है तो वो एक्सेप्टेड होता है, तो यानी वो मशीन सही काम कर रहा है। मतलब एक स्टैंडर्ड आपको मालूम होता है, एक टेक्नीशियन को पता होता है कि कोई भी इंस्ट्रूमेंट चेक करने के लिए उसका टॉलरेंस कितना होता है, यानी जो वैल्यू आना चाहिए प्लस माइनस कितना तक एक्सेप्टेड है, कितना वो रिजेक्टेड है, यानी उसके बाद अगर वो रिजेक्ट है यानी उसको रिपेयर करने का ज़रूरत है, उसको सही करने का ज़रूरत है। अच्छा, तो इसमें इंस्टॉलेशन, मेंटेनेंस, रिपेयर और जो कैलिब्रेशन होता है, तो इंस्टॉलेशन मतलब नया जो भी इंस्टॉल करने का है या पुराना उसको रिपेयर करके फिर दोबारा से वहाँ पे इंस्टॉल करना, या मतलब जो ख़राब हो गया अगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट उसको फिर से निकाल करके दूसरा नया लगाना, तो ये सब काम तो एक हो ही गया। और जो कैलिब्रेशन होता है वो समझ लीजिए कैलिब्रेशन होता क्या है। तो जैसे कोई भी टूल्स हो गया या मशीन हो गया, जैसे वेल्डिंग मशीन हो गया या कोई भी इंस्पेक्शन मेजरिंग टूल हो गया, तो उसको मेजरिंग कर मेज़र करने के लिए हमारे पास हमको कैसे मालूम पड़ेगा कि वो जो मेजरिंग टूल है वो सही रीडिंग दे रहा है, यानी कि हम जो चेक कर रहे हैं उसका जो जो भी मेजरिंग टेप हम यूज़ कर रहे हैं, चाहे वर्नियर कैलिपर से हम अगर किसी चीज़ का थिकनेस चेक कर रहे हैं तो उसका रीडिंग सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इसको कंफर्म, इसको सर्टिफाई करने के लिए थर्ड पार्टी से हम लोग उसका कैलिब्रेशन कराते हैं। तो वो लोग कैलिब्रेशन करके और उसको वैलिड कर देते हैं कि ये एक साल तक के लिए ये इसका सही रीडिंग मतलब है। तो एक स्टैंडर्ड के हिसाब से होता है, कुछ टूल्स का जैसे छः महीना के लिए या कुछ टूल्स का एक साल के लिए, ये डिपेंड करता है कि वहाँ के लिए कौन सा स्टैंडर्ड का यूज़ किया जाता है, उसके हिसाब से, स्टैंडर्ड के हिसाब से उसको वैलिडेट किया जाता है कि ये एक साल के अगले, आज कैलिब्रेशन हुआ तो अगले छः महीना के लिए या अगले एक साल के लिए ये जो टूल है यूज़ किया जा सकता है। तो Instrument Technician का ये सब भी काम होता है। और जैसे ओवन होते हैं, पोर्टेबल ओवन या मदर ओवन, जिसमें इलेक्ट्रोड का बेकिंग किया जाता है, हीटिंग किया जाता है वेल्डिंग करने के लिए जो रॉड होते हैं, तो उसका भी कैलिब्रेशन करना Instrument Technician का काम होता है। उसका टेम्परेचर चेक करते हैं कि सही वैल्यू आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ऐसे मतलब चेक करके उसका जो कैलिब्रेशन होता है, कैलिब्रेशन का एक स्टिकर उस पर लगाया जाता है, उसका सर्टिफिकेट बना करके मिलता है। हम लोग जैसे कराते हैं ये सब। कोई भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, सिंपल एक मेजरिंग जो टेप होता है पाँच मीटर का, दस मीटर का, पंद्रह मीटर का, या जो वर्नियर कैलिपर होते हैं उसका भी कैलिब्रेशन करना। पेंटिंग इंस्ट्रूमेंट्स जैसे होते हैं, जो भी हाइग्रोमीटर हो गया या साल्ट टेस्ट करने के लिए साल्ट मीटर हो गया, और इसके अलावा अदर मतलब इंस्ट्रूमेंट्स जैसे प्रेशर गेज भी जो होते हैं, प्रेशर गेज का प्रेशर इंडिकेटर जो होते हैं, थर्मोमीटर जो होता है, ये सब चीज़ का कैलिब्रेशन करना और उसका ये सब भी काम आपका Instrument Technician का होता है, ठीक है। तो ये सब तो काम हो ही गया। प्लांट में आपको नया नया जो इंस्ट्रूमेंट्स है वो इंस्टॉल करना और फिर वो ख़राब होता है तो इसको रिपेयर करना, ये सब काम आपका होता है। और जो आ, मतलब अगर आपका अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाता है, अगर आप एक Instrument Technician हैं और आपने डिप्लोमा किया है तो आपके चांसेस बहुत हाई हैं कि आपका जब एक्सपीरियंस बढ़ते जाता है तो एक सुपरवाइज़र का लेवल पे जाना आपके लिए बहुत ही ईजी होता है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपका जो सैलरी होता है लगभग लगभग टेक्नीशियन होते हैं तो स्टार्टिंग में पच्चीस तीस हज़ार रुपया तो गल्फ कंट्रीज़ में आपका मिलता है, पैंतीस चालीस तक भी जा सकता है, ठीक है। अब मतलब बेसिक सैलरी का मैं बात कर रहा हूँ, अगर आपका बेसिक ही पैंतीस या चालीस स्टार्टिंग में मिल जाता है तो अगर ओवर टाइम वगैरह चलेगा तो आपका और ऊपर सैलरी चला जाएगा। और उसके बाद आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो आप दूसरे कंपनी अच्छे जो आ, मतलब सर्च करेंगे, अच्छा वाला कंपनी कौन सा है उसमें ट्राई करेंगे तो और आपका सैलरी थोड़ा थोड़ा बढ़ते जाएगा।
और अगर आप सुपरवाइज़र का पोजीशन पे चले जाते हैं तो आपका जो सैलरी होगा वो लगभग साठ सत्तर हज़ार रुपये स्टार्टिंग में मिलना चाहिए और एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो आपका लगभग लाख रुपए पहुँच जाएँगे और उससे भी ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। और Instrument Supervisor के लिए मैं बता दूं कि जो लोग सिंपल ग्रेजुएशन किए हैं और Instrument Technician का मतलब इसमें जा कर के कुछ कोर्स वगैरह कर लिए हैं, तो जो सुप, जो सुपरवाइज़र पोजीशन पे जाने के लिए जो ग्रेजुएट मतलब हैं, सिंपल ग्रेजुएट हैं किसी भी मतलब फील्ड में, तो वो लोग भी सुपरवाइज़र बन जाते हैं, मैंने देखा हुआ है, ठीक है। उस फील्ड में आपका एक्सपीरियंस हो जाता है और आपके पास कोर्स का सर्टिफिकेट है ना, तो आप सुपरवाइज़र का पोजीशन पे जा सकते हैं। तो ऐसे लोगों को मैंने देखा हुआ है, ठीक है। तो ये सब जनरली काम होता है कि आपको इंस्टॉल करना होता है, रिपेयर करना होता है, कैलिब्रेशन करना होता है और इसके अलावा भी बहुत सारा कुछ इंटरनल काम होते होंगे जो कि हम लोग को उतना डिटेल नहीं बता सकते हैं। क्यों? जो एक जनरल काम दिखता है वो हम आप, हमने आपको बताया, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंट्स जो टेक्नीशियन का काम यही सब होता है। और रही बात कि गल्फ कंट्रीज़ में इसका स्कोप क्या है, तो गल्फ कंट्रीज़ में आपको पता है कि ऑयल एंड गैस का एक बहुत ही बड़ा स्कोप है, इसीलिए यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट का कोई भी नया प्लांट बनेगा तो पूरा काम जो है वहाँ पे करना पड़ता है। और बड़ा जब प्लांट बनता है तो रिफाइनरी का फॉर एग्जांपल एक प्लांट बनेगा तो छोटे मोटे जो कंपनियां हैं ना उन्हीं सबसे काम मिलता है। तो छोटी मोटी जो कंपनियां हैं अब वहाँ पे वो लोग को वेल्डिंग करने के लिए वेल्डिंग मशीन है, जो इंस्पेक्शन होता है, अब वहाँ पे फैब्रिकेशन होता है, वेल्डिंग होता है, पेंटिंग होता है, तो वो सब इंस्पेक्शन करने के लिए जो भी टूल्स यूज़ होते हैं, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, तो उसका कैलिब्रेशन कराने के लिए भी मतलब कांटेक्ट करना पड़ता है किसको, जो ये सब कैलिब्रेशन करने वाली जो थर्ड पार्टी कंपनियां हैं जिसमें कि आप अगर काम कर रहे हैं तो वहाँ से कोटेशन लेकर के और वहीं पे कैलिब्रेशन के लिए उनको बुलाया जाता है। तो आप लोग यानी Instrument Technician को भेजा जाता है कंपनियों में जा कर के यहाँ पे कैलिब्रेशन करके चले आओ, ठीक है। और जहाँ पे मेंटेनेंस का ज़रूरत है कुछ, तो मेंटेनेंस के लिए कुछ जैसे टूल्स होते हैं वो भेज दिए जाते हैं, तो लैब में चेक करके मतलब उसको मेंटेनेंस भी करने का काम होता है या कुछ कैलिब्रेशन करना होता है तो वो करना किया जाता है। तो ये एक बेसिक मैंने आपको एक आइडिया दिया, ठीक है। तो गल्फ कंट्रीज़ में आने के लिए चार पाँच साल का एक्सपीरियंस होगा तो आप एंट्री कर सकते हैं। जनरली कोई भी काम हो, चार पाँच साल का एक्सपीरियंस तो गल्फ में रहेगा तो काम होने के लिए थोड़ा सा ईजी रहता है, नहीं तो थोड़ा मुश्किल होता है। एकदम फ्रेशर के लिए तो बहुत मुश्किल है गल्फ कंट्रीज़ में काम होना। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। Instrument Technician से आप सुपरवाइज़र बन सकते हैं। बेहतर है कि आप डिप्लोमा किए रहेंगे, नहीं आपका अगर उतना कहने का मतलब है कि फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं है तो आपको आईटीआई भी कर लेना चाहिए। आईटीआई भी करेंगे तो टेक्नीशियन के जॉब पे अच्छा खासा पैसे अर्न कर सकते हैं। अच्छा, इसमें मैं एक बात बता देता हूँ कि बेहतर होगा कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो मैट्रिक करके इंटर करके ग्रेजुएशन कर लीजिए, कम से कम ग्रेजुएशन करेंगे, अदर ऑप्शन आपके पास है। जरूरी नहीं है कि Instrument Technician में ही आप जाएंगे और जाके सुपरवाइज़र बनेंगे। ग्रेजुएशन किए रहेंगे तो आपका अदर भी काम में भी जा सकते हैं। ग्रेजुएट एक आपके पास डिग्री हो जाएगा ना, तो डिग्री के बेसिस पे कुछ किसी भी फील्ड में जाएंगे तो उसमें सुपरवाइज़र होने के चांसेस आपके रहते हैं, आपका डिग्री का बेसिस पे, प्लस आपके पास जो भी काम का नॉलेज रहेगा, काम का जो एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो उससे आपका क्वालिफिकेशन का थोड़ा सा फ़ायदा मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को ख़त्म करते हैं। Okay, thank you very much.